सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका GURUJI WORLD exam study platform में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सामान्य ज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट हंड्रेड प्रश्नों का संग्रह, जो कि आपके आने वाली परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, सारे प्रश्न आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट और सेलेक्टेड लिए गए हैं। सभी टॉपिक को यहाँ पर कवर किया गया है। पहला प्रश्न हम लोग देखेंगे दोस्तों, पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु स्थल समुद्र तट पर स्थित नहीं था? नहीं पूछा गया है आपसे इनमें से कौन सा सिंधु स्थल जो है ये समुद्र तट पर नहीं है। बालाकोट, कोट दीजी, सुरकोटड़ा या फिर लोथल। तो दोस्तों आपको बता दें बालाकोट, सुरकोटड़ा और लोथल जो है ये सिंधु सभ्यता के पत्तन यानी कि बंदरगाह हुआ करते थे, लेकिन कोट दीजी जो है ये सिंधु सभ्यता का बंदरगाह नहीं था, ये समुद्र तट पर नहीं था। ये दोस्तों पाकिस्तान के सिंध प्रांत में सिंधु सभ्यता का एक केंद्र हुआ करता था। तो बी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगर बात करें बालाकोट की तो दोस्तों बालाकोट जो है ये आपका सिंधु सभ्यता का एक पत्तन हुआ करता था। सुरकोटड़ा भी आपका सिंधु सभ्यता का एक पत्तन हुआ करता था और लोथल भी आपका सिंधु सभ्यता का एक प्रसिद्ध बंदरगाह हुआ करता था। राइट आंसर आपका यहाँ पर बी के साथ चला जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया जाता था? तो दोस्तों हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में इनमें से किसका प्रयोग किया जाता था? तांबा, लोहा, सेल खड़ी या फिर कांसा? राइट आंसर की बात करें तो दोस्तों इसमें सेल खड़ी का प्रयोग करते थे। अगर बात करें ये क्या होता है तो दोस्तों सेल खड़ी जो है ये एक रत्न होता है, सफेद रंग के पत्थर की तरह होता है दोस्तों सेल खड़ी। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर सी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। अशोक की बात करें तो ये मौर्य वंश के महान सम्राट थे और इनके उत्तराधिकारी जो थे ये कुणाल थे। सी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। पाटलिपुत्र की बात करें तो सर्वप्रथम दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य जो कि मौर्य वंश के एक महान सम्राट थे, इन्होंने सबसे पहले पाटलिपुत्र को अपनी राजधानी बनाई थी। सी आंसर राइट हो जाएगा आपका यहाँ पर। अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे, मगध सम्राट बिंबिसार ने अपने राजवैद्य जीवक को किस राज्य के राजा की चिकित्सा के लिए भेजा था? अवंती, वैशाली, कौशल या फिर अंग? दोस्तों बात करें मगध सम्राट बिंबिसार ने अपने राजवैद्य को किसकी चिकित्सा के लिए भेजा था? तो अवंती के राजा की चिकित्सा के लिए भेजा था। ए आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, चंद्रगुप्त सेकंड के काल में विद्या, कला व साहित्य का महान केंद्र कौन सा था? ऑप्शन दिया हुआ है उज्जैन, विदिशा, धारवाड़ या फिर वाराणसी। तो दोस्तों चंद्रगुप्त सेकंड या फिर इनको चंद्रगुप्त विक्रमादित्य भी कहते थे, जो कि गुप्त वंश के एक महान सम्राट थे और इनके शासनकाल में विद्या, कला और साहित्य का महान केंद्र दोस्तों उज्जैन हुआ करता था। ए आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे दोस्तों, गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार निम्नलिखित में से एक पतन से संचालित होता था।
तो दोस्तों गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार निम्नलिखित में से किस पत्तन यानी कि बंदरगाह से संचालित होता था? राइट आंसर हो जाएगा ताम्रलिप्ति। ताम्रलिप्ति की बात करें तो दोस्तों ये पश्चिम बंगाल में रूपनारायण नदी के किनारे स्थित एक बंदरगाह है। सी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, बौद्ध संगीतियों के चार आयोजकों का सही क्रम क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, बौद्ध संगीति से हर एक एग्जाम में आपका एक ना एक प्रश्न अवश्य बनता है। आपसे यहाँ पर सही क्रम पूछा गया है कि चार आयोजकों का सही क्रम क्या है इनमें से। अगर बात करें दोस्तों सबसे पहले बौद्ध संगीति कहाँ पर हुई थी और किसने कराई थी, तो दोस्तों सबसे पहले अजात शत्रु ने बौद्ध संगीति कराई थी। अगर बात करें कहाँ कराई थी तो ये राजगृह में कराई थी। दूसरी बौद्ध संगीति काला अशोक ने कराई थी वैशाली में। तीसरी बौद्ध संगीति जो है ये अशोक ने करवाई थी पाटलिपुत्र में। और चौथी बौद्ध संगीति जो है ये कनिष्क ने करवाई थी कुंडलवन कश्मीर में। दोस्तों सही उत्तर बी के साथ चला जाएगा, अजात शत्रु, कालाशोक, अशोक और कनिष्क, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों अगला प्रश्न है, जातक किसका ग्रंथ है? बौद्ध, शैव, वैष्णव या फिर जैन? जातक की बात करें तो दोस्तों ये बौद्ध धर्म का एक ग्रंथ है जिसमें कि बुद्ध के पूर्व जन्म की कथा जो है जातक कथाएं, ये इसमें वर्णित है।
अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, किस वंश के शासकों ने ब्राह्मणों एवं बौद्ध भिक्षुओं को कर मुक्त भूमि या गांव, जिसको कि भूमि अनुदान कहते हैं, देने की प्रथा आरंभ की? गुप्त, चोल, सातवाहन या फिर मौर्य। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, किस वंश के शासकों ने ब्राह्मणों और बौद्ध भिक्षुओं को भूमि अनुदान देने की प्रथा चलाई थी? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सातवाहन वंश के शासकों ने। सी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगर बात करें दोस्तों सातवाहन वंश का संस्थापक कौन थे, तो राजा सिमुक जो थे ये आपके सातवाहन वंश के संस्थापक थे। अगला प्रश्न है, चरक और नागार्जुन किसके दरबार की शोभा थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों।
चरक और नागार्जुन की बात करें तो दोस्तों ये कुषाण शासक कनिष्क के राज दरबार में थे। सी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? सुमेलित है यानी कि दोस्तों इनमें से कौन सा एक जो है ये सही है आपको बताना है। मीनाक्षी मंदिर की बात करें तो दोस्तों मीनाक्षी मंदिर का निर्माण पल्लवों के द्वारा नहीं हुआ था, इसका निर्माण हुआ था पांड्या राजा के द्वारा, तो ये हमारा गलत हो जाएगा। खजुराहो की बात करें तो इसका निर्माण चंदेलों के द्वारा हुआ था, ये बिल्कुल सही है दोस्तों। एलोरा की बात करें तो दोस्तों इसका निर्माण कराया था राष्ट्रकूट शासकों ने, तो ये भी गलत हो जाएगा। महाबलीपुरम का निर्माण दोस्तों पल्लवों के द्वारा कराया गया था, तो हमारा राइट आंसर यहाँ पर बी के साथ चला जाएगा। बी आपका यहाँ पर सही है, बाकी सारे यहाँ पर गलत है। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से किसने दिल्ली में खगोलीय वेधशाला जिसे कि जंतर मंतर कहते हैं बनवाई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, जंतर मंतर का नाम आपने सुना होगा, ये दिल्ली में स्थित है, खगोलीय वेधशाला है ये। इसका निर्माण दोस्तों किसने करवाया था? सूरजमल ने, जयसिंह सेकंड ने, अकबर ने या फिर शाहजहां ने? सही उत्तर की बात करें तो दोस्तों इसका निर्माण कराया गया था दोस्तों जयसिंह सेकंड के द्वारा। बी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे दोस्तों, नागर, द्राविड़ और वेसर हैं। नागर, द्राविड़ और वेसर क्या हैं? भारतीय मंदिर वास्तु की तीन मुख्य शैलियां हैं ये। भारत में प्रचलित तीन मुख्य संगीत घराने हैं। भारतीय उपमहाद्वीप के तीन मुख्य जातीय समूह हैं या फिर तीन मुख्य भाषा वर्ग जिसमें भारत की भाषाओं को विभक्त किया जा सकता है। तो दोस्तों बात करें नागर, द्राविड़ और वेसर की, तो प्राचीन काल में हिंदू देवी देवताओं के जितने भी मंदिर होते थे वे इन्हीं तीन मुख्य शैलियों में बनते थे। तो राइट आंसर दोस्तों यहाँ पर ए हो जाएगा। भारतीय मंदिर वास्तु की तीन मुख्य शैलियां हैं ये, नागर, द्राविड़ और वेसर। ए आंसर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, दिल्ली के किस सुल्तान को इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण बताया है? काफी महत्वपूर्ण है दोस्तों, इतिहासकारों ने दिल्ली के किस सुल्तान को विरोधों का मिश्रण बताया है? सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक को। ए आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। अगर बात करें लोधी वंश के अंतिम शासक की, तो अंतिम शासक लोधी वंश का इब्राहिम लोधी था। डी आंसर दोस्तों यहाँ पर राइट हो जाएगा। और अगर आपसे प्रश्न में पूछता है कि लोधी वंश की स्थापना किसने की थी, यानी लोधी वंश के संस्थापक कौन थे, तो बहलोल लोधी जो है ये लोधी वंश के संस्थापक थे। अगला प्रश्न है, अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था? तो दोस्तों जब अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था उस समय देवगिरी का शासक रामचंद्र देव थे। सी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। रामचंद्र देव जो थे दोस्तों ये यादव वंश के शासक थे। महमूद गजनवी का भारत में अंतिम आक्रमण किसके विरुद्ध था? मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, सोलंकी, जाट, तोमर या फिर प्रतिहार। तो दोस्तों बात करें महमूद गजनवी की, इसका भारत में अंतिम आक्रमण जो था ये जाटों के विरुद्ध था। बी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है हमारा, मोहम्मद गोरी एवं कन्नौज के राजा जयचंद के मध्य ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में हुआ युद्ध किस नाम से प्रसिद्ध है? काफी महत्वपूर्ण युद्ध है दोस्तों ये। अगर बात करें मोहम्मद गोरी और कन्नौज के राजा जयचंद के बीच ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में कौन सा युद्ध हुआ था, तो दोस्तों इसका नाम है चंदावर का युद्ध। ए आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, भारत का वह पहला शासक कौन था जिसने मोहम्मद गोरी को पराजित किया था? तो दोस्तों मोहम्मद गोरी को पराजित करने वाला भारत का पहला शासक इनमें से कौन था? चौहान शासक पृथ्वीराज चौहान, गढ़वाली शासक जयचंद, सोलंकी शासक भीम सेकंड या फिर इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों सोलंकी शासक भीम सेकंड। इन्होंने मोहम्मद गोरी को पराजित किया था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है हमारा, अलाई दरवाजा निम्न में से किसका मुख्य द्वार है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। अलाई दरवाजा की बात करें, सीढ़ी, कुतुब मीनार, जमात खाना मस्जिद या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों अलाई दरवाजा की बात करें जिसका निर्माण अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा कराया गया था, जो कि आपका कुतुब मीनार का मुख्य द्वार है। बी आंसर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, उस शासक का नाम क्या है जिसने विजय स्तंभ का निर्माण कराया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि विजय स्तंभ का निर्माण किसने कराया था? राणा रतन सिंह ने, राणा हमीर ने, राणा कुंभा ने या फिर राणा सांगा ने।
राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों राणा कुंभा ने विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। सी आंसर आपका यहाँ पर राइट होगा। अगला प्रश्न है, किस प्रतिहार शासक ने आदि वराह की उपाधि धारण की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, आदि वराह की उपाधि किसने धारण की थी? सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों गुर्जर प्रतिहार वंश के शासक मिहिर भोज ने दोस्तों आदि वराह की उपाधि धारण की थी। बी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न है हमारा, किस मुगल बादशाह की मृत्यु दीपपना पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने के कारण हुई थी? अकबर, जहांगीर, बाबर या फिर हुमायूं? तो दोस्तों अगर बात करें दीपपना पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने के कारण किसकी मृत्यु हुई थी, किस मुगल बादशाह की? राइट आंसर हो जाएगा हुमायूं की। डी आंसर आपका यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट देखेंगे, अगला प्रश्न है, ढिलिका यानी कि दिल्ली नगर की स्थापना की थी। तो दोस्तों बात करें दिल्ली नगर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? परमारों के द्वारा, प्रतिहारों के द्वारा, चौहानों के द्वारा या फिर तोमरों के द्वारा? तो दोस्तों दिल्ली नगर की स्थापना तोमरों के द्वारा की गई थी। डी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय ने गोलकुंडा का युद्ध किस राजा के साथ लड़ा था? मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, बात करें गोलकुंडा का युद्ध ये किसके बीच हुआ था? तो ये दोस्तों विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय और कुली कुतुब शाह के बीच हुआ था। सी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, उपन्यास दुर्गेश नंदिनी के लेखक हैं। ऑप्शन दिया है दोस्तों स्वर्ण कुमारी, बंकिम चंद्र चटर्जी, रविन्द्रनाथ टैगोर या फिर तारकानाथ गंगोपाध्याय। राइट आंसर की बात करें तो दोस्तों उपन्यास दुर्गेश नंदिनी के लेखक हैं बंकिम चंद्र चटर्जी। बी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न है हमारा, ब्रह्म समाज का विरोधी संगठन कौन था जिसका उद्देश्य सती प्रथा समेत अन्य सुधारों का विरोध करना था? मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, सती प्रथा और अन्य जितने भी सुधार हो रहे थे उनका विरोध करना किस संगठन का उद्देश्य था? आर्य समाज, प्रार्थना समाज, धर्म समाज या फिर तत्वबोधिनी सभा? राइट आंसर दोस्तों इसका हो जाएगा धर्म सभा। धर्म सभा जिसकी स्थापना 1830 में राधाकांत देव की द्वारा की गई थी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न हमारा, धर्म सभा अठारह के संस्थापक थे। अभी मैंने बताया दोस्तों आपको, धर्म सभा जिसकी स्थापना 1830-29 में हुई थी और इसकी स्थापना की थी राधाकांत देव ने। सी आंसर आपका यहाँ पर राइट होगा। अगला प्रश्न है, भारत में अंग्रेजी शिक्षा किसके द्वारा लागू की गई थी? लॉर्ड डलहौजी के द्वारा, विलियम बेंटिंक के द्वारा, वॉरेन हेस्टिंग्स के द्वारा या फिर लॉर्ड रिपन के द्वारा? तो दोस्तों भारत में अंग्रेजी शिक्षा को लागू करने वाले थे विलियम बेंटिंक। बी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज की रचना की थी जब वे, ऑप्शन दिया हुआ है, जहाज से इंग्लैंड से दक्षिण अफ्रीका यात्रा कर रहे थे, चंपारण आंदोलन का नेतृत्व कर रहे थे, इंग्लैंड से भारत जहाज से यात्रा कर रहे थे या फिर साबरमती आश्रम में थे।
तो दोस्तों बात करें हिंद स्वराज की रचना किसके द्वारा की गई थी? महात्मा गांधी के द्वारा हिंद स्वराज की रचना की गई थी जब वे जहाज से इंग्लैंड से दक्षिण अफ्रीका की यात्रा कर रहे थे, यानी कि ए आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है हमारा, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की सफलता का राज था। तो दोस्तों भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की सफलता का राज क्या था? ऑप्शन दिया हुआ है, कंपनी की सेना को पश्चिमी प्रशिक्षण मिला था तथा उनके पास आधुनिक हथियार थे, भारतीय सैनिकों में राष्ट्रीय भावना का अभाव था, भारत में राष्ट्रीय भावना की कमी थी, या फिर उपर्युक्त तीनों। तो दोस्तों बात करें ईस्ट इंडिया की सफलता का क्या राज था, तो ये तीनों ही ईस्ट इंडिया कंपनी की सफलता के राज थे भारत में। डी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, मंगल पांडे जिसने अकेले अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में विद्रोह का सूत्रपात किया संबंधित था। दोस्तों मंगल पांडे की बात करें, ये आपके चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री से संबंधित थे। सी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे, अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह का नेता कौन था?
मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बरेली विद्रोह की बात करें तो दोस्तों बरेली विद्रोह के नेता थे खान बहादुर। सी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगर बात करें कुंवर सिंह की, तो कुंवर सिंह जो थे ये बिहार से विद्रोह के नेता थे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से कौन सा एक क्षेत्र अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित नहीं था? नहीं पूछा गया है दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से कौन सा क्षेत्र प्रभावित नहीं था? जगदीशपुर, लखनऊ, झांसी या फिर चित्तौड़। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों चित्तौड़। चित्तौड़ इससे प्रभावित नहीं था। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है हमारा, वर्ष 1906 में बम्बई में दलित वर्ग मिशन समाज की स्थापना किसने की थी? बात करें दोस्तों 1906 में दलित वर्ग मिशन समाज की स्थापना की गई थी किसके द्वारा? ये की गई थी दोस्तों वी आर शिंदे के द्वारा। सी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, 1908 में बाल गंगाधर तिलक को जेल की सजा दिए जाने पर कहाँ के मजदूरों ने भारत की पहली राजनीतिक हड़ताल की?
मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, बाल गंगाधर तिलक को जेल की सजा दी गई थी 1908 ईस्वी में और इसी समय बम्बई के मजदूरों ने भारत की पहली राजनीतिक हड़ताल की थी। तो सी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत के पठारी प्रदेश को कौन सी नदी दो भागों में विभाजित करती है? माही, साबरमती, तापी या फिर नर्मदा। दोस्तों बात करें दक्षिण भारत के पठारी प्रदेशों को कौन सी नदी दो भागों में बांटती है? राइट आंसर हो जाएगा नर्मदा। नर्मदा नदी की बात करें तो दोस्तों इसका उद्गम जो है ये मध्य प्रदेश में अमरकंटक पहाड़ी से होता है। डी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, महानदी, नर्मदा तथा सोन नदियां कहाँ से निकलती हैं? ग्वाल पहाड़ी से, अमरकंटक पहाड़ी से, रामगढ़ गुंबद से या फिर पंचमढ़ी पहाड़ी से। दोस्तों बात करें महानदी, नर्मदा और सोन नदियां की, ये निकलती हैं आपका अमरकंटक पहाड़ी से। बी आंसर आपका यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट देखिए अगला प्रश्न है, गारो, खासी और जयंतिया पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित हैं? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। गारो, खासी और जयंतिया पहाड़ियों की बात करें तो ये आपका भारत के मेघालय राज्य में स्थित है। सी आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा।
अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न है हमारा, महात्मा गांधी जल विद्युत उत्पादक प्लांट कहाँ स्थित है? शिव समुद्रम प्रपात पर, गोकक प्रताप पर, जोग प्रपात पर या फिर इनमें से कोई नहीं? तो दोस्तों अगर बात करें महात्मा गांधी जल विद्युत उत्पादक प्लांट की, ये आपका जोग प्रपात पर स्थित है जो कि आपका कर्नाटक में शरावती नदी पर बनाया गया है। सी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, टोगुप दर्रा भारत को किस देश के साथ जोड़ने वाला पर्वतीय मार्ग है? मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, टोगुप दर्रा ये भारत को किस देश से जोड़ता है? पाकिस्तान से, म्यांमार से, अफगानिस्तान से या फिर चीन से? सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ये आपका भारत को म्यांमार देश से जोड़ता है। बी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, मयूराक्षी परियोजना से भारत के कौन से दो राज्य लाभान्वित हो रहे हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, मयूराक्षी परियोजना की बात करें तो ये आपका मयूराक्षी नदी पर बनाया गया है और इससे भारत के पश्चिम बंगाल और झारखंड राज्य जो हैं ये लाभान्वित हो रहे हैं। ए आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न है हमारा, दुलहस्ती पावर स्टेशन निम्नलिखित में से किस एक नदी पर आधारित है? रावी, सतलज, ब्यास या फिर चिनाब? तो दोस्तों बात करें दुलहस्ती पावर स्टेशन की, ये आपका बनाया गया है चिनाब नदी पर। डी आंसर आपका यहाँ पर राइट होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? नहीं पूछा गया है दोस्तों इनमें से कौन सा नहीं सुमेलित है। शिव समुद्रम केरल, गांधी सागर मध्य प्रदेश, जवाहर सागर राजस्थान या फिर नागार्जुन सागर आंध्र प्रदेश। सही उत्तर की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर जो सही उत्तर है ये ए के साथ चला जाएगा। शिव समुद्रम जो है ये आपका केरल में नहीं बल्कि कर्नाटक में कावेरी नदी पर स्थित है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न है, भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर निर्मित है? झेलम, सतलज, रावी या फिर व्यास? भाखड़ा नांगल परियोजना की बात करें तो दोस्तों ये आपका सतलज नदी पर बनाई गई है। बी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? दोस्तों आपको यहाँ पर सही नहीं है बताना है कौन सा नहीं सही है। नमेरी असम, नामदफा अरुणाचल प्रदेश, बुक्सा बिहार या फिर दम्फा मिजोरम। यहाँ पर दोस्तों राष्ट्रीय उद्यानों के नाम दिए हुए हैं और वो कहाँ पर स्थित हैं आपको बताना है। अगर बात करें दोस्तों इनमें से कौन सा नहीं सही है तो बुक्सा जो है ये आपका बिहार में नहीं है, ये आपका पश्चिम बंगाल में है। बाकी सारे जो हैं यहाँ पर सही हैं। आपका सी आंसर यहाँ पर राइट हो जाएगा, सी नहीं सही है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। दोस्तों मध्य प्रदेश में जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? शिवपुरी में, खंडवा में, सिंधी में या फिर मांडला में? ये दोस्तों स्थित है मांडला में। डी आंसर आपका यहाँ पर राइट होगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, रणथंभौर वन्य प्राणी अभ्यारण्य है, यह भारत के किस प्रदेश में है तथा किसके लिए प्रसिद्ध है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, रणथंभौर प्राणी अभ्यारण्य की बात करें तो ये आपका राजस्थान में है और ये आपका बब्बर शेर के लिए प्रसिद्ध है, यानी कि ए आंसर जो है ये आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा।
अगला प्रश्न है दोस्तों, केंद्र सरकार द्वारा नई वन नीति की घोषणा किस वर्ष की गई? उन्नीस सौ अट्ठासी में, उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ सत्तर में या फिर उन्नीस सौ इक्यासी में? दोस्तों बात करें केंद्र सरकार के द्वारा नई वन नीति कब घोषित की गई थी? यह आपका घोषित की गई थी उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में। ए आंसर आपका यहाँ पर राइट होगा। अगला प्रश्न देखिए, भारत में किस वर्ष पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया था? दोस्तों यहाँ पर भारत की बात हो रही है, भारत में कब पर्यावरण संरक्षण अधिनियम को पारित किया गया था? ये किया गया था दोस्तों वर्ष उन्नीस सौ छियासी में। बी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। उन्नीस सौ छियासी में भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम को पारित किया गया था। अगला प्रश्न है, प्रथम तेल परिष्करण संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया था? डिगबोई में, मुंबई में, बरौनी में या फिर विशाखापत्तनम में? प्रथम तेल परिष्करण संयंत्र की बात करें तो दोस्तों ये आपका असम के डिगबोई में स्थापित किया गया था। अगर बात करें कब स्थापित किया गया था तो वर्ष 1901 में इसको स्थापित किया गया था। आप लोग नोट कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रसुप्त ज्वालामुखी है? प्रसुप्त यानी कि दोस्तों शांत ज्वालामुखी इनमें से कौन सा है? क्राकाटाओ, एटना, मोनोलोआ या फिर स्ट्रॉम्बोली। तो दोस्तों प्रसुप्त ज्वालामुखी की बात करें तो क्राकाटाओ ज्वालामुखी जो है, जो कि आपका इंडोनेशिया में स्थित है, ये आपका एक प्रसुप्त ज्वालामुखी है। बाकी तीन जो दिए हुए हैं ये आपका सक्रिय ज्वालामुखी के उदाहरण है। अगला प्रश्न है, विश्व में सबसे लंबी पर्वत श्रेणी कौन सी है? सबसे लंबी पर्वत श्रेणी की बात करें विश्व की तो दोस्तों दक्षिण अमेरिका में स्थित एंडीज पर्वत श्रेणी जो है ये विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी है, यानी कि ए आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति की इच्छा तक ही अपने पद पर बना रह सकता है? यानी कि दोस्तों किसका पद जो है ये राष्ट्रपति की इच्छा के अनुसार होता है? उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश, लोकसभा अध्यक्ष, निर्वाचन आयुक्त या फिर राज्यपाल। राइट आंसर की बात करें तो दोस्तों राज्यपाल जो होते हैं ये भारत के राष्ट्रपति की इच्छा के अनुसार अपने पद पर बने रहते हैं। डी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से भारत के किस मुख्य न्यायाधीश ने राष्ट्रपति के रूप में काम किया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, राष्ट्रपति के रूप में इनमें से किस मुख्य न्यायाधीश ने काम किया है? सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों जस्टिस एम हिदायतुल्ला ने। सी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न है, लोक लेखा समिति में कुल कितने सदस्य होते हैं? अट्ठाईस, तीस, बीस या फिर बाईस? लोक लेखा समिति की बात करें तो दोस्तों इसमें कुल बाईस सदस्य होते हैं। डी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, भारतीय संविधान की कौन सी विशेष व्यवस्था दक्षिण अफ्रीका के संविधान से ली गई है? संविधान संशोधन, मूल कर्तव्य, संसदीय प्रणाली या फिर मूल अधिकार। दोस्तों अगर बात करें दक्षिण अफ्रीका के संविधान से भारत के संविधान में कौन सी व्यवस्था ली गई है? राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों संविधान संशोधन की व्यवस्था, यानी कि ए आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न हमारा, लोकसभा की अध्यक्षता कौन करता है? भारत के प्रधानमंत्री, भारत के राष्ट्रपति, स्पीकर या फिर इनमें से कोई नहीं। दोस्तों लोकसभा की अध्यक्षता जो है ये स्पीकर के द्वारा होती है, इनको लोकसभा अध्यक्ष भी कहते हैं। सी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, भारत में लोकसभा अध्यक्ष पद की स्थिति निम्न में से किसके समान है? तो दोस्तों भारत में जो लोकसभा अध्यक्ष की पद की स्थिति होती है इनमें से किसके समान है आपसे पूछा जा रहा है। रूस के ड्यूमा के अध्यक्ष की तरह, यूएसए के सीनेट के अध्यक्ष की तरह, इंग्लैंड के हाउस ऑफ कॉमन्स के अध्यक्ष की तरह या फिर इंग्लैंड के हाउस ऑफ लॉर्ड्स के अध्यक्ष की तरह। राइट आंसर की बात करें तो दोस्तों भारत में लोकसभा के जो अध्यक्ष पद की स्थिति है ये इंग्लैंड के हाउस ऑफ कॉमन्स के अध्यक्ष की तरह है। सी आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगर बात करें दोस्तों ड्यूमा का क्या मतलब होता है तो दोस्तों रूस की जो संसद है इसको ड्यूमा के नाम से जानते हैं, यूएसए की जो संसद है इसको सीनेट के नाम से जाना जाता है और इंग्लैंड की जो संसद है इसको हाउस ऑफ कॉमन्स के नाम से जाना जाता है। आप लोग नोट कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, उत्तर प्रदेश की विधानसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो दोस्तों अगर बात करें उत्तर प्रदेश में विधानसभा के सदस्यों की संख्या कितनी है, ये है दोस्तों 403। डी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? बी आर अंबेडकर ने, सच्चिदानंद सिन्हा ने, राजेंद्र प्रसाद ने या फिर जवाहरलाल नेहरू ने? राइट आंसर की बात करें तो दोस्तों भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता सच्चिदानंद सिन्हा के द्वारा की गई थी। बी आंसर राइट होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को अंगीकार किया, यानी कि दोस्तों भारतीय संविधान सभा के द्वारा भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया गया था आपसे पूछा जा रहा है। ये दोस्तों अपनाया गया था 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, यानी कि बी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार संविधान के किन अनुच्छेदों में वर्णित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, धार्मिक स्वतंत्रता यानी धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार ये किन अनुच्छेदों में है संविधान के? सही उत्तर दोस्तों यहाँ पर बी हो जाएगा, अनुच्छेद 25 से 28 तक में इसका वर्णन किया गया है। बी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधी प्रावधान किए गए हैं? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि नागरिकता संबंधी प्रावधान किस अनुच्छेद में किए गए हैं। ये किए गए हैं दोस्तों अनुच्छेद 5 से 11 तक में, यानी कि डी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, कारखानों तथा खानों में कोई व्यक्ति नियुक्त नहीं किया जा सकता है जब तक उसकी आयु कम से कम, उसकी आयु दोस्तों कम से कम कितनी होनी चाहिए कारखानों तथा खानों में नियुक्त करने के लिए? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों 14 वर्ष। यानी दोस्तों कारखानों तथा खानों में काम करने के लिए व्यक्ति की आयु 14 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए। अगला प्रश्न है हमारा, उन्नीस सौ पंचानवे में पारित अस्पृश्यता अपराध अधिनियम को वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? अगर बात करें दोस्तों इसको किस नाम से जानते हैं तो इसको जाना जाता है सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम के नाम से। बी आंसर राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए दोस्तों, मूल अधिकारों को सर्वप्रथम किस देश में संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई? फ्रांस में, ब्रिटेन में, भारत में या फिर संयुक्त राज्य अमेरिका में? सही उत्तर हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका में मूल अधिकारों को सबसे पहले संवैधानिक मान्यता दी गई थी दोस्तों। डी आंसर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे हम लोग, भारत के राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां निम्नलिखित में से किस देश की देन है? तो दोस्तों बात करें भारत के राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियों की, तो ये ली गई है जर्मनी के वीमर संविधान से, यानी कि ए आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, किस वाद ने संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार दिया? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, इनमें से किस वाद ने संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार दिया था? सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों केशवानंद भारतीवाद ने। सी आंसर आपका यहाँ पर राइट होगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों को अपनी मनपसंद शिक्षण संस्थाओं को स्थापित तथा संचालित करने का अधिकार को संरक्षण प्रदान करता है? तो दोस्तों अगर बात करें भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों को अपने मनपसंद के शिक्षण संस्थाओं को स्थापित करने और उनको संचालित करने का अधिकार प्रदान करता है, राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अनुच्छेद 30। बी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे, परमाणु रिएक्टर क्या है? परमाणु रिएक्टर की बात करें तो दोस्तों ये एक प्रकार की आणविक भट्टी होती है। बी आंसर राइट होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक वोल्ट कहलाता है। एक वोल्ट दोस्तों क्या कहलाता है? एक जूल प्रति सेकंड, एक जूल प्रति कुलाम, एक जूल प्रति एम्पियर या फिर इनमें से कोई नहीं। एक वोल्ट बराबर होता है दोस्तों एक जूल प्रति कुलाम, यानी कि बी आंसर आपका यहाँ पर राइट होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, इनमें से कौन सा पादप हार्मोन है? पादप हार्मोन की बात करें तो दोस्तों इनमें से साइटोकाइनिन जो है ये आपका पादप हार्मोन है। ऑक्सिन, जिब्रेलिन, साइटोकाइनिन ये सब दोस्तों आपके पादप हार्मोन के उदाहरण हैं। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, किसी लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन का एसआई मात्रक क्या है? दोस्तों अगर बात करें किसी लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन का एसआई मात्रक की, तो ये आपका मात्रक विहीन होता है। डी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। वे अंग जिनकी उत्पत्ति तथा मूल रचना में तो समानता होती है, कार्य के अनुसार उनकी बाह्य रचना में परिवर्तन हो जाता है को कहते हैं। तो दोस्तों ऐसे अंग जिनकी उत्पत्ति और मूल रचना में समानता होती है लेकिन कार्य के अनुसार उनकी रचना में परिवर्तन हो जाता है, ऐसे अंगों को समजात अंग कहा जाता है, यानी कि ए आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वंशागत नियमों का प्रतिपादन किसने किया था? चार्ल्स डार्विन ने, रॉबर्ट हुक ने, जेसी बोस ने या फिर ग्रेगर जॉन मेंडल ने। वंशागत नियमों की बात करें तो दोस्तों इसका प्रतिपादन किया गया था ग्रेगर जॉन मेंडल के द्वारा। डी आंसर आपका यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट देखेंगे, अगला प्रश्न है हमारा, विद्युत शक्ति का मात्रक है एम्पियर, वोल्ट, ओम या फिर वॉट. विद्युत शक्ति की बात करें तो दोस्तों वॉट इसका मात्रक होता है। डी आंसर राइट होगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, विभवांतर का मात्रक होता है। विभवांतर की मात्रक की बात करें तो दोस्तों वोल्ट जो है इसका मात्रक होता है। सी आंसर राइट होगा।
अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, बैटरी से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? बैटरी की बात करें तो दोस्तों इससे दिष्ट धारा यानी कि डीसी प्राप्त होती है। बी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे, जीवन की उपापचयी क्रियाओं के संचालन के लिए निम्नलिखित में से कौन आवश्यक है? निरंतर ऊर्जा की आपूर्ति, शरीर में वृद्धि, टूटे फूटे ऊतकों की मरम्मत या फिर इनमें से सभी। राइट आंसर की बात करें तो जीवन की उपापचयी क्रियाओं के संचालन के लिए दोस्तों ये सभी आवश्यक हैं। डी आंसर आपका यहाँ पर राइट होगा। अगला प्रश्न है, रेजिन व गोंद कहाँ संचित होता है? फ्लोएम में, कार्टेक्स में, छाल में या फिर पुराने जाइलम में? रेजिन एवं गोंद की बात करें तो दोस्तों ये पुराने जाइलम में संचित होता है। डी आंसर आपका यहाँ पर राइट होगा। हार्मोन स्रावित होता है। हार्मोन की बात करें तो दोस्तों ये आपका अंतःस्रावी ग्रंथि से स्रावित होते हैं। ए आंसर राइट हो जाएगा आपका यहाँ पर। ग्वाइटर अथवा घेंघा पनपता है। तो दोस्तों बात करें ग्वाइटर या फिर इसको घेंघा भी कहते हैं, ये कैसे होता है? ये आपका आयोडीन की कमी के कारण हो जाता है। बी आंसर आपका यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, कौन सा पादप नियंत्रण फल बेचने वालों द्वारा उपयोग किया जाता है? पादप नियंत्रण की बात करें तो दोस्तों फल बेचने वालों के द्वारा इथाइलिन का प्रयोग करते हैं। सी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न है, जल दिवस कब मनाया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। विश्व जल दिवस की बात करें तो प्रतिवर्ष 22 मार्च को हम लोग विश्व जल दिवस के रूप में मनाते हैं। बी आंसर आपका यहाँ पर राइट होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे दोस्तों, अमृता देवी विश्नोई का संबंध किस वृक्ष के संरक्षण से है? अमृता देवी विश्नोई की बात करें तो दोस्तों इनका संबंध जो है ये खेजरी के वृक्ष संरक्षण से है। ए आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे दोस्तों, मृत शरीर को पचाने वाले जीवों को क्या कहते हैं दोस्तों? मृत शरीर को पचाने वाले जीवों को क्या कहा जाता है? इनको दोस्तों अपघटक जीव कहते हैं। अपघटक दोस्तों वे होते हैं जो सड़े गले मृत पदार्थों को पचाने वाले जीव होते हैं, जैसे कवक और जीवाणु। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक लिंगी पादप का उदाहरण है? मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, एक लिंगी पादप की बात करें तो ऐसे पुष्प जिसमें केवल पुंकेसर या फिर केवल स्त्री केसर होता है उसको एक लिंगी पादप कहते हैं। और दोस्तों यहाँ पर एक लिंगी पादप का उदाहरण आपका पपीता है। पपीता, तरबूज, ये सब दोस्तों आपके एक लिंगी पादप के उदाहरण हैं। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन बायोगैस ईंधन का स्रोत नहीं है? नहीं है पूछा गया है दोस्तों, बायोगैस ईंधन का इनमें से कौन सा स्रोत नहीं है? सही उत्तर की बात करें तो नाभिकीय ऊर्जा जो है ये बायोगैस ईंधन का स्रोत नहीं है। सी आंसर राइट हो जाएगा। सूर्य तथा अन्य तारों की विशाल ऊर्जा के स्रोत हैं। दोस्तों सूर्य और अन्य तारों की विशाल ऊर्जा के स्रोत की बात करें तो नाभिकीय संलयन इसका स्रोत है दोस्तों। ए आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जैव गैस एक उत्तम ईंधन है क्योंकि इसमें मीथेन गैस पाई जाती है। जैव गैस दोस्तों इसमें मीथेन गैस कितनी पाई जाती है? लगभग दोस्तों पचहत्तर परसेंट। डी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, आधुनिक आवर्त सारणी में बाईं से दाईं ओर जाने पर परमाणु साइज यानी कि आकार क्या होता है दोस्तों? बढ़ता है, घटता है, अपरिवर्तित रहता है या फिर इनमें से कोई नहीं।
आधुनिक आवर्त सारणी की बात करें तो बाईं से दाईं ओर जाने पर दोस्तों इनमें परमाणु साइज जो है ये बढ़ता है। ये आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नीला थोथा जिसे कि तूतिया कहते हैं का रासायनिक सूत्र क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न दोस्तों, नीला थोथा, तूतिया या फिर इसको कॉपर सल्फेट भी कहते हैं। ये दोस्तों एक अकार्बनिक यौगिक होता है और इसका रासायनिक सूत्र जो है ये C U S O four dot five H two O होता है, यानी कि बी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या है? ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। संगमरमर यानी कि दोस्तों कैल्शियम कार्बोनेट कहते हैं, इसका रासायनिक सूत्र जो है ये सी ए सी ओ थ्री होता है। ए आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, चीनी का रासायनिक सूत्र क्या है? काफ़ी महत्वपूर्ण है दोस्तों। चीनी की बात करें तो इसका रासायनिक सूत्र जो है ये C twelve H twenty two और ओ इलेवन होता है, यानी कि सी आंसर आपका यहाँ पर राइट होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, सोडियम कार्बोनेट का अणु सूत्र है। सोडियम कार्बोनेट की बात करें तो दोस्तों इसको वॉशिंग सोडा या फिर सोडा ऐश भी कहा जाता है और इसका अणु सूत्र दोस्तों N A two C O three होता है। ये आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, नेत्र लेंस की फोकस दूरी अधिक हो जाने से कौन सा दृष्टि दोष होता है? दोस्तों जब नेत्र लेंस की फोकस दूरी अधिक हो जाती है तो इनमें से दूर दृष्टि दोष हो जाता है। बी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगर बात करें दूर दृष्टि दोष को दूर करने के लिए किस लेंस का प्रयोग करते हैं तो दोस्तों इसको दूर करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखेंगे, स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। अगर बात करें स्पेक्ट्रम किसे कहते हैं तो दोस्तों जब श्वेत प्रकाश जो है ये प्रिज्म पर पड़ता है तो वो विभिन्न रंगों में विभाजित हो जाता है, इसी को दोस्तों स्पेक्ट्रम कहा जाता है। दोस्तों इसको प्राप्त करने के लिए प्रिज्म का प्रयोग करते हैं। डी आंसर आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है पर्यावरण दिवस किस दिन मनाया जाता है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। पर्यावरण दिवस की बात करें तो प्रति वर्ष इसको हम लोग पाँच जून को मनाते हैं। बी आंसर आपका यहाँ पर राइट होगा। ये थे दोस्तों आज के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आए होंगे। इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।